एलनाबाद और कालका विधान सभा उपचुनाव में नेताओं की ड्यूटियां लगाने के लिए बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष उम्प्रकाश धनकर और जन्नाइक जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष निशान सिंग के बीच चर्चा हुई उमीदवारों का चैन को लेका जन्नाइक जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष निशान सिंग ने कहा कि दोनों पार्टियों ने मिल बैठकर फैसला करना है और दोनों ही पार्टियों के फैसले के अनुसार ही दिगविजे चौटाला आगे बढ़ेंगे इस बारे में खास बात की है हमारे संबादाता अनिल कुमार ने जन्नाइक जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सरदार निशान सिंग से किसानों की फसलों की खरीद आज से सुरू हो गई है जन्ना एक जन्ता पार्टी ने इसके लिए क्या इंतिजाम किये हैं इस समय साथ हैं जन्ना एक जन्ता पार्टी के पर्देश अध्यक सरदार निसान सिंग इन से जानते हैं किसान की फसल की जो परक्योर है वो बड़ी अत्रीके से हो किसान को को दिक्कत ना आए उसकी देखरेक के लिए जहां सरकार ने इंतिजाम किये वहां हमने अपने संक्ठन के लेवल पे भी हमारे जो कारी करता है में इन मुखह कारी करता है जैसे डिस्टिक प्रेजिडेंट हर कापरदार बगएरा उन सब की डूटियां लगाई है कि वह जाकर के मंडियों के अंदर परचेश सेंट्रों के अंदर इस सारी बात को उसकी देखरेक करें कि कहीं किसान को दिक्कत ना आए निसान सिंग जो पार्टी इतना इंतिजाम कर रही है अपने कारेकरताओं को मैद किसान में उतार रही है और फिर भी जो किसान है क्रिशी कनून का क्यो विरोध कर रही है तिक यह वो किसान की सोच है मैं भी किसान हूँ और मैं भी उसका पक्षदर रहा हूँ जो उनकी सोच है उसका और मैं भी बार बार सरकार को हमारी हर्याना की सरकार को केंदर की सरकार क को ये बात कहता रहा हूं कि किसान की बात को गंबीरता से सुना जाए उस पे चर्चा की जाए ओ ठीक है नहीं हो पाया हमें इस बात का दुख है और अभी किसी चीज़ का कभी एंड नहीं होता आगे भी उसकी जो ना बात दुवारा चल सकती है और मैं आज भी इसका टिटर्ड रहे लगातार कई महीनों तक कई लोग महां जो शहादत भी हुई उनको अपनी जान गवानी बड़ी तो ये को अच्छा मैसेज नहीं है निसान सिंग जी एलनाबाद और काल का उप्चुनाव किसी भी समय हो सकते हैं तो इसके लिए पार्टी की क्या त्यारिया है देखिए गठबंदन मिलकर के दोनों चुनाव लड़ेगा और उसके उपर तैयारियां हम जल्दी शुरू कर रहे हैं दोनों पार्टीयों की तरफ से निताओं की डूटियां किस तरीके से लगें उसकी शुरुआत किस तरीके से हो इस पे चर्चा हमने शुरू की है और चुनाव लड़ेंगे उन्होंने ये भी काया कि पार्टी हमारी मा है और हम पीछे नहीं आटेंगे ती वो ठीक है उनकी बात कि पार्टी हमारी मा है पार्टी हमेशा मा की समान होती इसमें कोई दोर आए नहीं लेकिन निरने गठबंदन के निताओं ने दोनों पार्टीय कि शीर्स जो लेता है उन्होंने करना है और बहुत सोच समझ के करना होता है और वो जो भी निर्णय करेंगे उसके उनसारी दिख्विजजी जो अनागे बढ़ेंगे ये थे मेरे साथ जन्नाएक जन्ता पार्टी के पर्देश अध्यक सरदार निशान सिंग इन्होंने का है कि फसलों की खरीद आज से शुरू हो गई है और इस बार जन्नाएक जन्ता पार्टी ने अपने कारेकर्टा को मेदान में उतारा है ताकि किसानों को किसी दिक्कत का सामना ना करने पड़े अनिल कुमार टोटलियो चंडिगार